यहाँ पर सोलापुर में आम आदमी पार्टी ने अपना उम्मीदवार खड़ा किया। वो आम आदमी पार्टी जो आप पे आरोप लगाती थी, केजरीवाल धरने पे बैठे और तमाम आप पे आरोप लगाए।
नहीं, वो केजरीवाल जी के बारे में मैं एक बार बोला हूं, अभी लोग क्या क्या बोलते हैं वो भी मैंने बोला है, छोड़ दीजिए, अभी अभी छोड़ दीजिए।
नहीं, क्या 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 बोलते हैं आप?
मैंने उसका कुछ इफेक्ट यहाँ नहीं है, किसी तरह का इफेक्ट नहीं है। देखिए, केजरीवाल जी को मैं इसलिए नाराज था कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन उनको दी है, आंदोलन करते हैं तब तक तो ठीक है, एक केवल केजरीवाल और उनका ग्रुप था, लेकिन जब कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन मिलती है और वहां से वो चीफ मिनिस्टर बनते हैं तो रास्ते पे आंदोलन करना ये हमारे भारतवर्ष के कॉन्स्टिट्यूशन का अपमान है।
लेकिन क्या सच है कि आपने उनको बीच का रास्ता दिया, निकलने दिया वहां से जहां वो धरने पर बैठे थे?
नहीं, वो गवर्नर साहब के पास उनके लोग गए थे, अभी वो पूरी हिस्ट्री मुझे मालूम है। उनकी तबीयत बिगड़ रही है बोल के उन्होंने निवेदन दे दिया था। उनके गवर्नर ने मेरे से बात की तो किसी की भी तबीयत बिगड़ने पर हम एक सहानुभूति के तौर से किए, नहीं तो नहीं करना चाहते थे।
हालांकि बात काफी पुरानी है, लेकिन हम आपको सुनवाते हैं Arvind Kejriwal ने कैसे होम मिनिस्टर Sushil kumar Shinde के बारे में बात की थी, किस किस तरह की भाषा का इस्तेमाल किया था उस वक्त।
मेरे को ये बता रहे हैं अरविंद जी आप जंतर मंतर जाके बैठ जाओ। भाई मुख्यमंत्री तो मैं हूं, मैं कहीं भी बैठूं दिल्ली में, ये कौन होते हैं बताने वाले? हम बताएंगे शिंदे साहब कहाँ बैठेंगे। शिंदे साहब मुख्यमंत्री थोड़ी हैं, शिंदे साहब कहाँ बैठेंगे हम बताएंगे। दिल्ली का मुख्यमंत्री कहाँ बैठेगा, ये शिंदे कौन होता है बताने वाला?
तो ये जो सारी की सारी दिल्ली पुलिस है, ये पूरी दिल्ली से पैसे इकट्ठे करके पुलिस कमिश्नर और शिंदे साहब तक पैसे पैसे पहुंचाने की।
हम आपको एक बार फिर से सुनवाते हैं Sushil kumar Shinde ने आज हमारे संवाददाता संदीप सोनवलकर से बातचीत करते हुए केजरीवाल के बारे में क्या कहा, उनके धरने के बारे में क्या कहा, कैसे उन्होंने बीच का रास्ता निकालने की कोशिश की थी।
यहाँ पर सोलापुर में आम आदमी पार्टी ने अपना उम्मीदवार खड़ा किया। वो आम आदमी पार्टी जो आप पे आरोप लगाती थी, केजरीवाल धरने पे बैठे और तमाम आप पे आरोप लगाए।
नहीं, वो केजरीवाल जी के बारे में मैं एक बार बोला हूं, अभी लोग क्या क्या बोलते हैं वो भी मैंने बोला है, छोड़ दीजिए, अभी अभी छोड़ दीजिए।
नहीं, क्या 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 बोलते हैं आप?
मैंने उसका कुछ इफेक्ट यहाँ नहीं है, किसी तरह का इफेक्ट नहीं है। देखिए, केजरीवाल जी को मैं इसलिए नाराज था कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन उनको दी है, आंदोलन करते हैं तब तक तो ठीक है, एक केवल केजरीवाल और उनका ग्रुप था, लेकिन जब कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन मिलती है और वहां से वो चीफ मिनिस्टर बनते हैं तो रास्ते पे आंदोलन करना ये हमारे भारतवर्ष के कॉन्स्टिट्यूशन का अपमान है।
लेकिन क्या सच है कि आपने उनको बीच का रास्ता दिया, निकलने दिया वहां से जहां वो धरने पर बैठे थे?
नहीं, वो गवर्नर साहब के पास उनके लोग गए थे, अभी वो पूरी हिस्ट्री मुझे मालूम है। उनकी तबीयत बिगड़ रही है बोल के उन्होंने निवेदन दे दिया था। उनके गवर्नर ने मेरे से बात की तो किसी की भी तबीयत बिगड़ने पर हम एक सहानुभूति के तौर से किए, नहीं तो नहीं करना चाहते थे।
संदीप सोनवलकर हमारे संवाददाता हमारे साथ में है। संदीप, आपकी काफी डिटेल में Sushil kumar Shinde से बात हुई, बातचीत के बाकी अंश हम दर्शकों को सुनाएंगे, लेकिन ये जो उन्होंने बड़ी बात बताई है कि केजरीवाल किसी तरह से रास्ता निकालना चाहते थे, गवर्नर को मैसेज भेजा। संदीप, शायद संदीप तक हमारी आवाज नहीं पहुंच रही है। संदीप, आप मेरी आवाज सुन सकते हैं? मुझे लगता है कोई थोड़ा ऑडियो प्रॉब्लम है, हम थोड़ी देर बाद बात करेंगे संदीप सोनवलकर से।
मैंने अपना ईपी लाना चाहिए यार।
इस, इस बीच आपको बता देते हैं कि सुशील शिंदे ने एक तरफ केजरीवाल की असलियत बताई, लेकिन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह का बचाव किया। उन्होंने कहा कि इस तरह के आरोप गलत हैं कि पर्दे के पीछे से Sonia Gandhi सरकार चलाती थी।
सर, एक सवाल उठ रहा है कई दिनों से, खासकर पिछले तीन चार दिनों से, कि संजय बारू ने किताब लिखी कि प्रधानमंत्री कमजोर प्रधानमंत्री हैं। आप कोर ग्रुप के सदस्य हैं, आप लगातार देखते रहे, क्या ऐसा होता है कि सोनिया जी की चलती है, पीएम की नहीं?
नहीं, मुझे नहीं लगता है कि ये प्रधानमंत्री जी हमारे कमजोर बिल्कुल नहीं है और सोनिया जी कभी भी इंटरफेयर नहीं करती है। अभी मैं कोर ग्रुप में रहा हूं, डेढ़ साल से मैं देखता हूं, सोनिया जी कभी भी इस तरह का प्रेशर नहीं लाती है। जो हम सब लोग तय करते हैं और जो संसदीय पार्टी तय, तय करती है वही कार्यक्रम लेते हैं और विशेषतः मैनिफेस्टो में जो जो हमने राष्ट्र को बताया है वो कार्यक्रम लेते हैं।
India TV के संवाददाता संदीप सोनवलकर ने शिंदे से पूछा कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार क्यों नहीं बनना चाहते। सुनिए इस पर शिंदे का जवाब।
राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनने के लिए खुद अभी तैयार नहीं दिखते।
नहीं नहीं, हम वो तैयार नहीं है। वो बार बार कहते हैं, वो और सोनिया जी गांधी बार बार कहती है कि ये अधिकार संसदीय दल का है, नेता चुनना संसदीय दल का है। और राहुल जी भी वही कहते हैं कि संसदीय दल वो नेता चुनेगा। लेकिन हम सब कार्यकर्ता जो congress के हैं, जो रात दिन वहां काम करते हैं, वो सब हम चाहते हैं कि राहुल जी इस देश का नेतृत्व करे, प्रधानमंत्री बने।
लेकिन राहुल जी के बारे में ये भी लगातार Modi जिस तरह का, कभी उनको शहजादा बोलते हैं, कभी ये बोलते हैं कि सोनिया जो है धृतराष्ट्र हो गई है, जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल चुनाव में कर रहे हैं।
देखिए, Modi जी को मैंने अभी बहुत बार बोला है, यहाँ मेरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुलाकात जहां जहां दे दी है, ये जो चुनाव होते हैं पार्लियामेंट के, नेशनल चुनाव होते हैं, इंटरनेशनल प्रश्नों पर बात होनी चाहिए, नेशनल चीजों पर बात होनी चाहिए और पॉलिसी फिलॉसफी पार्टी की उस पर बात होना चाहिए। ये बड़े महाराज जो है ये खाली शहजादा बोलते हैं हमारे राहुल जी को, सोनिया जी को धृतराष्ट्र बोलते हैं। इंडिविजुअल बोलना ये मैं ठीक नहीं समझता हूं, क्योंकि हमारी एक डेमोक्रेसी मैच्योर डेमोक्रेसी है, उसमें विषय लेके सब्जेक्ट लेके उस पर डिस्कशन हो।
पार्लियामेंट पर हमले के दोषी अफजल गुरु को फांसी देने का फैसला होम मिनिस्टर Sushil kumar Shinde ने लिया था। अफजल गुरु के परिवार ने उस वक्त आरोप लगाया था कि उन्हें फांसी के समय की सही समय पर सूचना नहीं दी गई। इस आरोप पर भी शिंदे ने सफाई दी।
बड़ा विवाद उठा था अफजल गुरु को जब फांसी हुई थी और आपके जो गृह सचिव उनने भी आरोप लगाया कि आपने उनके परिवार को सूचना नहीं दी और वो मुद्दा वहां लगातार बनता रहा।
ये तो हमने बराबर बोल दिया था उधर, चार दिन पहले मैंने ये फाइल क्लियर कर दी थी, ताकि जैसे कसाब की हमने चार दिन पहले फाइल क्लियर कर दी थी, ये भी की थी ताकि ये जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है उनको वक्त मिले कि वो इन्फॉर्म करे, जो जेल का कोड होता है उस कोड से वो फैमिली को इन्फॉर्म कर दे। तो चार दिन ये मेरे ख्याल से ये सेक्रेटरी साहब ने उस पर कुछ कार्रवाई नहीं की है। और मैंने पूछा, उनका एक्सप्लेनेशन पूछा तो हमने बोला हम इन्फॉर्म किए हैं। तो जब पूरी इंक्वायरी हमने कर दी तो पता चला कि जिस दिन उनको एग्जीक्यूशन करना था उसके एक दिन पहले यानी रात के 11 बजे के बाद उनको इन्फॉर्म कर दिया।
अब सवाल यह था कि क्या देश में Modi की लहर है? Sushil kumar Shinde शोलापुर से चुनाव लड़ रहे हैं। शिंदे ने कहा कि उन्हें तो यहां पर Modi की कोई लहर दिखाई नहीं देती।
तो शिंदे जी, Modi की लहर की बात कर रहे हैं bjp और कह रहे हैं कि उसके चलते आपका मुकाबला करेंगे।
ये मुझे नहीं लगता है कि Modi की कहीं लहर है, मुझे देश में भी Modi की लहर है ऐसा नहीं लगता है। मैं तीन महीने पहले बोला था कि इस देश में Modi की लहर नहीं है। ये जितना हाइप हो गए हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और सब जगह से जो प्रचार कर रहे हैं, मैंने देखा है उनका bjp का प्रचार देखा है 204 में जो शाइनिंग इंडिया था, फील गुड था, और अटल जी की जो सभा रहती थी इससे डबल टिबल लोग रहते थे। उस वक्त का मैंने जलवा देखा है और उस वक्त भी लोगों ने इस देश के हमारे को चुन के दे दिया है, यूपीए गवर्नमेंट को चुन के दे दिया। मुझे नहीं लगता है कि Modi की कोई लहर है।
ये अच्छी बात है कि Sushil kumar Shinde ने सारे बड़े सवालों के जवाब देने की कोशिश की। वो सवाल जो आमतौर पर congress से पूछे जा रहे हैं, जो नरेंद्र Modi और उनकी पार्टी के नेता congress से पूछना चाहते हैं। congress के बाकी बड़े नेता ऐसे सवालों के जवाब देने से बचते रहे हैं, लेकिन शिंदे ने बेबाकी से बात की।